राम सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, बात करेंगे रविवार 7 जुलाई का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जान लेते हैं। आज रविवार 7 जुलाई 2024, आषाढ़ शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बज के उनतीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त सात बजकर तेईस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन कर्क राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि कर्क होगी। बात करें अगर आज के मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के नौ मिनट से चार बज के उनचास मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के अंठावन मिनट से बारह बज के चौवन मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के पैंतालीस मिनट से शाम तीन बज के चालीस मिनट तक। आज अमृतकाल का समय रहेगा ग्यारह बज के उन्नीस मिनट रात से लेकर आठ जुलाई को एक बजे तक। साथ ही आज रवि पुष्य योग भी बना हुआ है जो कि पूरे दिन बना रहेगा। साथ में सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है जो कि पूरे दिन बना रहेगा। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा शाम पाँच बज के उनतालीस मिनट से लेकर रात सात बज के तेईस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती। अब बात कर लेते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, आज के दिन चंद्रमा आपके बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं, इसलिए आपके खर्चे बढ़ेंगे जो आपके लिए परेशानी का कारण भी साबित हो सकते हैं। पारिवारिक समस्याओं को आज प्राथमिकता देने की कोशिश करें, नहीं तो परिवार में किसी प्रकार की वाद विवाद होने की संभावना भी बनेगी। इस बारे में बिना देर किए बात करें, क्योंकि एक बार इस समस्या का समाधान हो जाने के बाद घर का जीवन बहुत आसान हो जाएगा और आपको परिवार के सदस्यों को प्रभावित करने में कोई ज़्यादा कठिनाई नहीं आने वाली है। आपकी मुलाकात किसी ऐसे दोस्त से हो सकती है जो आपकी परवाह करता है, जो आपको अच्छी तरह से समझता भी है। आज वह दिन है जब चीज़ें वैसी नहीं होंगी जैसा आप उन्हें चाहते हैं। जब आपका जीवन साथी सारे मनमुटाव भूलकर प्यार के साथ आपके पास वापस आएगा तो जीवन और भी ज़्यादा अच्छा लगने लगेगा। सिंह राशि के दोस्तों, आज के दिन प्रॉपर्टी के बड़े सौदे आज आपको अच्छा मुनाफा दे सकते हैं। ऐसे लोगों से जुड़ने से बचें जो आपकी मान प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा सकते हैं। पुराना बकाया आज के दिन निपटाया जा सकता है। आपको विश्वसनीय लोगों के साथ समय पर सही सलाह और मदद भी मिल सकती है। आज का दिन थोड़ा सा उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले घर के बड़ों की सलाह जरूर ले लें। आप किसी मित्र के साथ कोई नया व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। सरकारी कार्यों में रुकावट आ सकती है, थोड़ा सा इसकी वजह से आप तनावग्रस्त भी हो सकते हैं। आज आपका मन प्रसन्न रहेगा और आप अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों पर पैसा खर्च करने का आनंद लेंगे। अपने प्रिय के बिना समय बिताना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल काम होगा। किसी वकील के पास जाने और किसी प्रकार की कानूनी सलाह लेने के लिए दिन अच्छा है। साथ ही आज अगर डॉक्टर से किसी प्रकार का परामर्श लेने चाहते हैं, उसके लिए भी दिन आज का अच्छा बना हुआ है। जीवन साथी के साथ कुछ तनाव संभव है, लेकिन शाम के भोजन से चीज़ें सुलझती हुई दिखाई देंगी। सिंह राशि के दोस्तों, आज अच्छे स्वास्थ्य के कारण आप किसी खेल प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं। दुआओं से आपकी मनोकामना पूरी होगी और सौभाग्य आपके हाथ में आएगा और पिछले दिन की मेहनत रंग लाएगी। जीवन साथी के साथ बेहतर समझ जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लेकर आएगा। साथ ही आज का दिन आपके लिए कुछ मामलों में अच्छा भी कहा जा सकता है। आज आप अपने विरोधियों पर जीत हासिल करने में सफल रहेंगे। दोपहर के बाद स्थिति में बदलाव आएगा और आप मानसिक और शारीरिक रूप से कुछ चिंता का अनुभव करेंगे। व्यवसायी, विशेषकर जिनका व्यवसाय छोटा है, आज उन्हें अपने कर्मचारियों को लेकर कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आप अपनी आय बढ़ाने के अपने प्रयासों में निश्चित रूप से सफल होंगे। नया काम शुरू करने के लिए शुभ दिन बना हुआ है। सिंह राशि के दोस्तों, आज संतान की ओर से कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। साथ ही किसी अच्छे व्यक्ति से सलाह मिलेगी और आपकी समस्याओं का समाधान होगा। आपको अपने अच्छे काम के कारण कोई बड़ा पद मिल सकता है। आध्यात्मिक और देवी शक्ति मददगार साबित होंगी। किसी कारण से आपके परिवार के सदस्यों के बीच तनाव भी हो सकता है। आज आपको व्यापार के सिलसिले में यात्रा भी करनी पड़ सकती है और यह यात्रा आपके लिए लाभकारी रहेगी। आज आपकी मुलाकात किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से होगी। साथ ही किसी बहुराष्ट्रीय कंपनी से नौकरी का ऑफर भी आएगा, जिसके कारण आपके घर में आज खुशियों भरा माहौल देखने को मिलेगा। तो सिंह राशि के दोस्तों, यह था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री राम।